नमस्ते दोस्तों, मैं सीमा सत्या आपका अपने चैनल पर फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आप जैसे कि देख रहे होंगे कि प्रोडक्ट क्या है, तो ये बटरफ्लाई का इंडक्शन है और फ्रेंड ये टर्बो प्लस है। और फ्रेंड्स मैंने इसे सेवन या एट मंथ्स पहले मंगवाया था, इसको मैं सेवन एट मंथ से यूज़ कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स जो ये वाला रिव्यू है ये आफ्टर यूज़ है, ये मेड इन इंडिया है। तो फ्रेंड्स हम अब जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स। इसमें एट हेल्दी मेनू रेसिपीज़ हैं और फ्रेंड्स ये ओवर हीट होता है तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली पावर ऑफ हो जाता है। और फ्रेंड्स ये बहुत इजी टू हैंडल है और बहुत इजी टू यूज़ है। इसका जो मिनिमम टेम्परेचर है सेवेंटी डिग्री सेंटीग्रेड है और मैक्सिमम टू सेवेंटी डिग्री सेंटीग्रेड है, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी कुकिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम प्रोडक्ट देख लेते हैं। तो फ्रेंड हमारे पास ऐसा प्रोडक्ट आया था जिसे मैं यूज़ कर रही हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटीफुल और ब्लैक इन कलर है। तो फ्रेंड्स ये जब ऑपरेटिंग पैनल्स हैं, फ्रेंड्स ये मैं आपको डेमो में दिखा दूँगी कि किस तरह से वर्क करता है। और फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं ये इंडक्शन है जिसमें सर्कल है, ये हीट अप होता है, बाकी का ये आ, इतना हीट नहीं होता। आप इसको हाथ भी लगा सकते हैं गर्म पर, बट प्रिकॉशन रखिएगा, ये जैसे ही गर्म होता है अगर आप इसे टच करेंगे तो आपका हाथ जल जाएगा। So take care of this. तो फ्रेंड्स जो भी बर्तन आप इस पर रखते हैं आप वो बर्तन इंडक्शन फ्रेंडली होना चाहिए। आप इसे कोई भी बर्तन रखेंगे तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। और फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट और बहुत इजी है कि आप कोई भी जो भी स्टेनलेस स्टील के जो भी जितने भी बर्तन हैं आप उन्हें इस पर ईज़िली यूज़ कर सकते हैं, जिसका फ्लैट बेस हो। जो इसके ऊपर फ्लैट बेस होगा फ्रेंड्स तो ये ईज़िली उसको एक्सेप्ट कर लेता है और स्टार्ट हो जाता है। अगर फ्रेंड्स कोई भी बर्तन इंडक्शन फ्रेंडली नहीं है तो ये उसको एक्सेप्ट नहीं करता और एम्प्टी एम्प्टी दिखाता है। फ्रेंड्स इससे पहले मैंने कई वीडियोस बनाया है कुकर के या तवा के या डोसा तवा के। फ्रेंड्स मैंने स्पेशली बताया था कि उसमें मैंने वो ही चूज़ किया था जो इंडक्शन फ्रेंडली है, क्योंकि फ्रेंड्स आजकल इंडक्शन मॉडर्न किचन का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। क्योंकि कभी-कभी आपके घर में गैस ख़त्म हो जाता है तो इलेक्ट्रिसिटी से आप गैस स्टोव के जगह इंडक्शन का यूज़ बहुत ईज़िली कर सकते हैं। मैं इंडक्शन को अपने किचन में बहुत स्मार्टली यूज़ करती हूँ। जैसे कभी दूध गर्म करना है या पानी बॉईल करना है तो मैं छोटा-मोटा काम इस पे ही कर लेती हूँ और बाकी का काम मैं गैस पे करती हूँ। फ्रेंड्स आप इसको बहुत स्मार्टली और मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम ज़्यादा बातें ना करते हुए इसका डेमो देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये butterfly induction है, मैंने इसको कनेक्ट कर दिया है। तो हम स्टार्ट करते हैं और आप देख रहे हैं फ्रेंड्स इसमें इंडिकेटर, जैसे कि मैंने कहा था एलईडी डिस्प्ले दिख रहा है आपको, ये फोर डिजिट्स का है। और आप देख रहे हैं टाइमर और प्रीसेट जो तीन या चार घंटे के लिए हो जाता है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स ये आप देख रहे हैं पावर ऑन यहाँ से होता है। आप देख रहे हैं ये पावर ऑन का बटन है जो यहाँ से मैन्युफैक्चर होता है। आप देख सकते हैं two seven zero zero degree centigrade जैसा कि मैंने बोला था। और फ्रेंड्स जैसे कि अभी ये एम्प्टी दिखा रहा है क्योंकि एम्प्टी है ये। फ्रेंड्स जो आप देख रहे हैं पैनल, इसमें देखिए डीप फ्राई है, प्री कुक है, ग्रेवी है, बारबेक्यू है, रोटी और डोसा है, मिल्क है, वाटर है और इसका टेम्परेचर है। तो फ्रेंड्स आप ये सारा जो भी आप देख रहे हैं, तो फ्रेंड्स आप जितना भी ये पैनल देख रहे हैं ये सब आप ऑपरेट कर सकते हैं। और अगर आपको टेम्परेचर अप या डाउन करना है तो आप देख सकते हैं अप के लिए ऊपर का साइन है और नीचे के लिए नीचे का साइन है। तो मैंने कहा था फ्रेंड्स ये जो सर्कल दिख रहा है यही हीट अप होता है। तो कभी भी आप ये बहुत प्रिकॉशन याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये गर्म हो जाएगा तो आप डायरेक्ट हाथ मत लगाइएगा, आप इसे बहुत प्रिकॉशनरी यूज़ करिएगा। तो फ्रेंड्स ये बहुत इजी टू हैंडल है और बहुत ही ईजिली आप इसको हैंडल कर सकते हैं और ये बहुत इजी टू कैरी है। तो फ्रेंड्स आपने मेरे butterfly induction का पूरा डेमो देखा, तो आपने देखा ये बहुत इजी टू हैंडल है और बहुत इजी टू कैरी है। और फ्रेंड्स इसमें बहुत रॉकेट साइंस नहीं है, इसे कोई भी चला सकता है और कोई भी यूज़ कर सकता है। और फ्रेंड्स जैसे कि मैंने आपको चलाते टाइम भी बोला था और कि जो इंडक्शन फ्रेंडली यूटेंसिल्स हैं या बर्तन हैं आप उन्हें यूज़ करें। और फ्रेंड्स जैसे कि मैंने इसका इम्पोर्टेंट फीचर बताया भी था कि ओवर हीट होता है तो ये ऑटोमेटिकली कट ऑफ हो जाता है। तो फ्रेंड्स आज का मेरा वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में आप मेरे साथ शेयर कीजिएगा। अगर आपके साथ कोई क्वेरी हो या आप कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो मैं उसके आंसर देने की कोशिश करूँगी। और फ्रेंड्स अगर आप मेरे साथ इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हम नए वीडियो में नए रिव्यू के साथ, तब तक बाय।